नमस्कार। द्वितीय वर्ष की हिन्दी साहित्य की इस ऑनलाइन कक्षा में मैं डॉक्टर नवनीतप्रिया शर्मा, सह आचार्य, राजकीय मीरा कन्या महाविद्यालय उदयपुर, आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। प्रिय बच्चों, सर्वप्रथम तो मैं आप सभी को आपके उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएँ देती हूँ और साथ ही शिखर पर पहुँचने का एक सपना भी। प्रिय बच्चों, सफलता के शिखर पर पहुँचने के लिए खुली आँखों से सपने देखना बेहद ज़रूरी है। हमारे हिंदी के प्रसिद्ध कवि पाश भी यही कहते हैं कि सबसे खतरनाक होता है सपनों का मर जाना। हमारा यह सपना बंद आँखों से देखा गया सपना नहीं है, बल्कि जगी आँखों से देखा गया सपना है। इसीलिए इसकी क्रियान्विति के लिए हमारी दिशा पूर्णतः स्पष्ट होनी चाहिए। इसीलिए आज हम सर्वप्रथम हिन्दी साहित्य के पाठ्यक्रम और उसकी अंक योजना के बारे में गहनता से जानेंगे। प्रिय बच्चों, मैं आपको सर्वप्रथम प्रथम प्रश्न पत्र, जिसका नाम काव्य है, का पाठ्यक्रम और अंक योजना विस्तार से बताने जा रही हूँ। आप कृपया इसे अपनी नोटबुक में नोट कर लें। प्रथम प्रश्न पत्र में एक पाठ्यपुस्तक है, जिसका नाम है रीति काव्य सुमन। इस पुस्तक के संपादक हैं डॉक्टर रामकृष्ण शर्मा और इसके प्रकाशक हैं माया प्रकाशन मंदिर, त्रिपोलिया बाजार, जयपुर।
इस पुस्तक को आप अवश्य खरीद लें। अब हम प्रथम प्रश्न पत्र के पाठ्य वर्गीकरण को जानेंगे। बच्चों, आपका यह पूरा पाठ्यक्रम पाँच इकाइयों में विभक्त होगा। इसकी पहली इकाई है रीतिकाल के प्रवर्तक आचार्य कवि केशवदास के संकलित अंश की व्याख्या एवं आलोचनात्मक प्रश्न। रीतिबद्ध कवि मतीराम के संकलित अंश की व्याख्या और आलोचनात्मक अंश। रीतिबद्ध कवि भिखारी दास के संकलित अंश की व्याख्या और आलोचनात्मक अंश। इसकी दूसरी इकाई में हम पढ़ेंगे रीतिबद्ध कवि सेनापति के संकलित अंश की व्याख्या एवं आलोचनात्मक प्रश्न। इसी में हम पढ़ेंगे पद्माकर के संकलित अंश की व्याख्या और आलोचनात्मक प्रश्न। इसकी तीसरी इकाई है वीर रस के कवि भूषण के संकलित अंश की व्याख्या और आलोचनात्मक प्रश्न। इसी इकाई में अगला है रीतिमुक्त कवि घनानंद के संकलित अंश की व्याख्या एवं आलोचनात्मक प्रश्न। आगे हम इसकी चौथी इकाई में पढ़ेंगे रीतिबद्ध कवि देव के संकलित अंश की व्याख्या एवं आलोचनात्मक प्रश्न। इसी इकाई में हम पढ़ेंगे रीतिसिद्ध कवि बिहारी के संकलित अंश की व्याख्या एवं आलोचनात्मक प्रश्न।
इसी में हम आगे पढ़ेंगे जगन्नाथ दास रत्नाकर के संकलित अंश की व्याख्या एवं आलोचनात्मक प्रश्न। इकाई पाँच, रीतिकालीन काव्य की प्रवृत्तियों, काव्यधाराओं एवं उनकी विशेषताओं पर केंद्रित है। इसके द्वितीय भाग में हम विभिन्न काव्यांगों जैसे रस, काव्य गुण और काव्य दोष के बारे में अध्ययन करेंगे। प्रिय बच्चों, यह तो हो गया हिन्दी साहित्य के प्रथम प्रश्न पत्र का पाठ्यक्रम। अब हम द्वितीय प्रश्न पत्र, जिसका नाम गद्य है, के पाठ्यक्रम के बारे में जानेंगे। कृपया आप इसे भी अपने नोटबुक में नोट कर लें। द्वितीय प्रश्न पत्र में दो पाठ्य पुस्तकें हैं। पहली है गद्य की विविध विधाओं पर केंद्रित पुस्तक, आधुनिक गद्य की विविध विधाएँ, जिसके संपादक हैं डॉक्टर उदय भानु सिंह और प्रकाशक हैं वाणी प्रकाशन, दरियागंज, नई दिल्ली। इसकी दूसरी पुस्तक कहानियों पर केंद्रित है, जिसके संपादक हैं डॉक्टर लक्ष्मी नारायण लाल। प्रकाशक हैं नेशनल पब्लिशिंग हाउस, दरियागंज, नई दिल्ली। इन पुस्तकों को भी आप अवश्य खरीद लें। अब हम द्वितीय प्रश्न पत्र के पाठ्य वर्गीकरण को जानेंगे। बच्चों, द्वितीय प्रश्न पत्र का भी पूरा पाठ्यक्रम पाँच इकाइयों में विभक्त है। इसकी पहली इकाई है आधुनिक गद्य की विविध विधाओं में संकलित पंच परमेश्वर, हार की जीत, बनारसी एक्का की व्याख्या एवं आलोचना।
इसकी दूसरी इकाई में हम पढ़ेंगे आधुनिक गद्य की विविध विधाएँ में संकलित मेरी जन्मभूमि, कबीर साहब से भेंट, सीमा रेखा तथा यात्रा का रोमांस की व्याख्या एवं आलोचना। तीसरी इकाई में हम पढ़ेंगे कथा भारती में संकलित कफन, आकाशदीप, दुखवा में कासू कहूँ मोरी सजनी, खुदाराम, रेल की बात, पराया सुख, कहानियों की व्याख्या और आलोचनात्मक प्रश्न। इकाई नंबर चार में हम पढ़ेंगे कथा भारती में संकलित पाजेब, शरणदाता, गदल, तीसरी कसम, अंधेरे में, आर्द्रा कहानियों की व्याख्या और आलोचनात्मक प्रश्न। इकाई पाँच में हम हिंदी गद्य की विविध विधाओं का परिचय और विकास के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे और इसके दूसरे भाग में हम हिंदी कहानी के विकास के बारे में पढ़ेंगे। इन दोनों ही प्रश्न पत्रों की अंक योजना इस प्रकार है कि दोनों ही प्रश्न पत्र सौ सौ अंक के होंगे, जो कि तीन खंड में होंगे और ये तीनों खंड अ, ब, स में विभक्त होंगे। नमस्कार।